सी है तुम्हारा, ये जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। नमस्कार साथियों, आज SpeakUpToSaveLives अभियान के तहत मैं देश के सामने अपनी बात रखना चाहता हूं और इस महामारी के दौरान कुंभकर्णी नींद में सोई केंद्र की मोदी सरकार को जगाना चाहता हूं और याद दिलाना चाहता हूं कि आज उनकी नाकामी की वजह से हर घंटे दर्जनों भारतीय मौत के शिकार हो रहे हैं। साथियों, पिछले एक साल के अंदर कोरोना महामारी ने देश के ढाई लाख लोगों की जान ले ली है। अस्पतालों में इलाज का अभाव, दवाओं की कमी, वेंटिलेटर की किल्लत और समय पर ऑक्सीजन न मिलने के कारण लगातार मौतें हो रही हैं और देश की सरकार सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी और आंकड़ों की बाजीगरी में व्यस्त है। साथियों, मैं यहां बताना चाहता हूं कि जो देश की आर्थिक राजधानी है मुंबई, वहां करीब चौदह हजार लोगों की कोरोना संक्रमण से जान चली गई है। देश की राजधानी दिल्ली, साढ़े नौ हजार से ज्यादा लोगों की जिंदगी आज कोरोना महामारी ने लील दी है और वहीं हर रोज ऑक्सीजन की किल्लत की वजह से मौतों की खबर आ रही है। आज तिरुपति में ग्यारह लोगों की मौत ऑक्सीजन न मिल पाने की वजह से हुई है। दूसरी ओर केंद्र सरकार और राज्य की जो सरकारें हैं वो ये दावा कर रही हैं कि किसी भी अस्पताल में ऑक्सीजन की किल्लत नहीं है, किसी भी अस्पताल में दवा की किल्लत नहीं है, लेकिन टेस्टिंग और ट्रेसिंग के नाम पर सिर्फ और सिर्फ आंकड़ों की बाजीगरी चल रही है। साथियों, आज देश को यह समझना होगा, भाजपा नेताओं के चाल चरित्र चेहरा को देखना होगा कि ये वही भाजपा के लोग हैं और ये वही भाजपा की सरकार है जिन्हें पश्चिम बंगाल के अपने विधायकों के जान की सुरक्षा के लिए केंद्रीय सुरक्षा बल लगाने का समय तो है, लेकिन कोरोना महामारी की वजह से आज देश के अंदर मातम का माहौल है, डर के साए में लोग जीने को मजबूर हैं और लगातार मौतें हो रही हैं। ऐसे में देश के लोगों की जान बचाने के लिए केंद्र की मोदी सरकार एक ठोस कदम भी उठाने को तैयार नहीं है।